शायद सभी मेडिकल कॉलेज़ों को बंद करना पड़े क्योंकि आर्टिफिशल इंटेलिजन्स खुद बिमारी का पता लगाएगा और खुद ही आपका इलाज भी करेगा तो समाय आ गया है कि जो युवा डॉक्टर अभी तयार हो रहे हैं उन्हें इस पर ध्यान देना चाहिए कि आप लक्षणों से परे कैसे देख सकते हैं आपको अपने भीतर की गहरी बुद्धी को काम करने की अनुमति देनी चाहिए आंटिबायोटिक प्रतिरूद दिन बदिन बढ़ता जा रहा है और आयूरवेदिक पद्यतियां दिन बदिन घटी जा रही है तो हम आयूरवेद और ऐलोपेथी का सबसे बहतरी मेल कैसे तयार कर सकते हैं आयूरवेद और सिद्ध और प्राकृतिक चिकित्सा पश्चिम में विशेश रूप से यॉरप में तेजी से बढ़ रहे हैं बहुत तेजी से भारत में बेशा के चीज़ें मर रही हैं क्योंकि उनकी मनजूरी के बाद ही हमें ने अपनाएंगे उनकी मनजूरी के बिना हमें से नहीं अपना सकते पर हमें एलोपेथी और इन दूसरी भारतिये प्रणालियों के बीच के अंतर को समझना होगा फिलहाल एक आयरुवेदिक डॉक्टर भी आपकी ही तरह किसी मेडिकल कॉलेज में चार साल या पांच साल के लिए जा रहा है तो वो जो सीख रहा है वो इलाज का एक कमतर तरीका है वो एक कमतर समझ है एक आयरुवेदिक चिकितसक या जो आयरुवेद का अभ्यास करना चाहता है उसे चार साल के कोर्स में नहीं जाना चाहिए आपको इसमें अपना जीवन लगाना होगा वरना ये नहीं होगा परमपरागत रूप से वो बचपन से ही महसूस करना सीखते जड़ी बूटियों को लोगों को नाडी को और दूसरी चीजों को यानि एक तरह का इंट्यूशन यानि सहज बोध विक्सित किया जाता है जिस के सिस्टम में क्या सही है और क्या गलब इसके लिए एक अलग स्तर की भागीदारी की जरूरत होगी वो भागीदारी अभी मौजूद नहीं है हम चीजों को यूँ देख रहे हैं कि अगर मैं इतना करता हूं तो मुझे वो नौकरी मिलनी चाहिए या मुझे दुनिया में वो ओदा मिलना चाहिए ऐसे भाव हों तो ये पधतियां शायद बहुत अच्छे से काम ना करें आपने ये तो सुनाई होगा कि आयुरवेद और सिद्ध में अगर एक डॉक्टर एक दवा देता है तो वही दवा एक व्यक्ति के हाथों से मिलने पर बहुत अच्छे से काम करती है पर किसी दूसरे के हाथों से मिलने पर ठीक से काम नहीं करती क्योंकि जो व्यक्ति इसे देता है वो भी उतना ही महत्वपून है जितनी की दवा क्योंकि वो दवा सिर्फ अपनी रासायनिक संरचना के आधार पर काम नहीं करती पूरी एलोपेथिक पद्धती आसायनिक संरचना के आधार पर ही काम करती है वैसे भी इस बात का खत्रा है शायद सभी मेडिकल कॉलेजों को बंद करना पड़े क्योंकि आर्टिपिशल इंटेलिजेंस खुद बिमारी का पता लगाएगा और खुद ही आपका इलाज भी करेगा आपरेशन शुरू हो चुके हैं अभी रोबोटिक सरजरीज हो रही हैं अभी भी इनसानों की जरूरत है क्योंकि मशीनों को अपग्रेड करना होगा लेकिन 25 सालों के अंदर यहां तक कि आज भी अमेरिका में मैं ऐसे डॉक्टरों को जानता हूं मैंने एक डॉक्टर को देखा जिनने मैं बहुत अच्छे से जानता हूं वो एक पुराना ब्लैक बेरी लेकर घूमते हैं ब्लैक बेरी का जो पहला मॉडल आया था जो इतना मोटा और बड़ी ख्रमता वाला है जब भी उनके पास कोई मरीज आता है वो बस अपने ब्लैक बेरी में देखने लगते हैं मैंने कहा आप फोन देखकर लोगों का इलाज कर रहे हैं उन्होंने कहा नहीं सद्गरू मेरी सभी मेडिकल की किताबे यहां हैं इस फोन में हैं मैं बस उन्हें पढ़कर मरीजों से बात कर रहा हूं तो अगर आप फोन में देख सकते हैं तो अब फोन खुद भी इतना स्मार्ट बन सकता है कि वो खुद ही बता देगा अगर आप बस अलेक्सा को लक्षन बता दें तो वो आपको बता देगी कि आपको क्या करना चाहिए तो इस तरह के लक्षणों को देख कर इलाज करना कुछ समय बाद शायद इसका कोई मतलब नहीं रहेगा क्योंकि आप केवल जानकारी कठे करके उसे प्रोसेस करके जवाब दे रहें ये काम मशीने किसी भी इंसान से बहतर कर लेगी क्योंकि इस प्रक्रिया को मशीने बहुत तेजी से और बहुत बहतर कर सकती हैं बिना कोई भी चीज छोड़े तो समाय आ गया है कि जो युवा डॉक्टर अभी तयार हो रहे हैं उन्हें इस पर ध्यान देना चाहिए कि आप लक्षणों से परे कैसे देख सकते हैं आयुरुवेद और सिध में यही बात महत्वपून है एक योगी थे जिनके साथ मैंने कुछ समय तक सेवा दी थी उनके मेडिकल कैम्प्स में जो वो आयुजित करते थे वो एक त्योहार जैसा होता था उनके पास जो भी मरीज आता था उसे सुनाने के लिए उनके पास एक चुटकुला होता था और ये एक त्योहार की तरह चलता था वो बस यूँए कुछ दे देते और लोग ठीक हो जाते हर दिन हजारों लोग उनसे मिलने के लिए लाइन में खड़े होते थे और वो खुद एक सौचे साल की उम्र तक जीए अगर कोई व्यक्ति एक सौचे साल की उम्र तक जीता है बुड़ा होकर नहीं अपने जीवन के आखरी दिन तक पूरी तरह से सक्री रहते हुए तो उसे सेहत के बारे में जरूर कुछ न कुछ पता होगा है ना मेरी पर दादी 113 साल की उम्र तक जीवित रही 113 साल की उम्र तक मैं आपको बताता हूँ शाहिद आपको बे तुका लगे लेकिन आपको इसे सुनना चाहिए क्योंकि अगर आप में खुलापन नहीं होगा तो आप कुछ नया नहीं सीख पाएंगे जब मैंने उन्हें देखा था वो सौ पार कर चुकी थी पर तब भी वो बहुत सक्रिय थी वो एक खुले मैदान में अकेले रह रही थी उन्होंने अपने लिए एक छोटा सा मंदिर बनाया था भगवान के लिए नहीं अपने लिए उन्होंने एक मंदिर बनाया और खुद उसमें बैठ गई क्योंकि उन्हें लगा कि वो एक मंदिर की हगदार है ये भारत में बहुत आम है खास तोर पर महिलाओं ने बुजर्ग महिलाओं ने छोटे मंदिर बनाये और वहाँ बैठ कर एक अलग तरीके से अपने ही तरीके से मानवता की सेवा की तो जब आप माँ छुटियों के लिए जाते तो वो घर आ जाती अगर आप उन्हें नाष्टा देते तो वो उसे लेकर चीटियों को दे देती फिर गिलहरियों को, फिर चेडियों को, हर किसी को ज्यादतर नाश्टा इसी तरह खत्म हो जाता कुछ लोग खुदी सलाकार बन जाते और कहते बुड़ी माँ आप कुछ खाएंगे नहीं तो मर जाएंगी वो सब मर गए और वो बस वहाँ बैठी रहती है इन चिडियों और चीटियों को खाते हुए देखती रहती है उनके आँखों से आँसू बहते रहते अगर कोई पूछता कि आपने नहीं खाया तो वो कहती है मेरा पेट भर गया मैंने सोचा कि वो चीटियों को लेकर बहुत भावुक हैं मैं सिर्फ चार-पांच साल का था मैं चीटियों को खुचलता रहता था सबसे अच्छी बात यह है कि उन्होंने मुझे कभी नहीं रोका उन्होंने कभी नहीं कहा कि ऐसा मत करो वो जानती थी कि वो वो कर रही है जो उन्हें चीटियों के लिए करना चाहिए चीटियां वो कर रहे हैं जो उन्हें अपने जीवन के लिए करना चाहिए मैं वो कर रहा हूँ जो मुझे एक बच्चे के रूप में करना चाहिए जब मैंने कभी-कभी उन्हें इस तरह देखा और मैंने पूछा कि ये आपके साथ क्या हो रहा है तो वो बस जोर से हसती ही और कहती ही किसी दिन तुम भी जान जाओगे मुझे ये जानने में 25 साल से ज्यादा का समय लगा की आपके जीवन का संपूर्ण पोशन सिर्फ आपके भोजन और आपके द्वारा की जाने वाली चीजों से ही नहीं होता जीवन आपके दिमाग में चल रहे है विचारों से बड़ी घटना है कहीं ज्यादा बड़ी घटना आपके पैदाओने से पहले भी ये ब्रह्मान था सब कुछ काम कर रहा था आपके और मेरे जाने के बाद भी ये ठीक ही रहेगा आपसे परे भी एक बुद्धी है तुरंत उसे कोई नाम न दे दे भागवान ये वो क्योंकि आप ऐसी चीजों के बारे में निशकर्ष निकाल रहे हैं जिनके बारे में आप नहीं जानते अगर आप यहाँ जीते हैं ये बहुत महतपून है अगर आप यहाँ जीते हैं साफ तोर पर ये जानते हुए कि आप किसी भी चीज के बारे में कुछ भी नहीं जानते तो आपके बुद्धी सतर्क रहेगी हर चीज के प्रती पर आप निश्कर्ष निकालते हैं, किताब पढ़कर, ये और वो बक्वास सुनकर, आप कहते हैं, मैं ये जानता हूँ, मैं वो जानता हूँ, जैसे ही आप अपने ग्यान से अपनी पहचान जोड़ते हैं, आप बहुत छोटे बन जाएंगे, क्योंकि आप चाहे जितना भी जानते हों, आप जो जानते हैं वो फिर भी इस रिष्टी में बस एक छोटा सा कण है, है ना, पर हमारी अज्ञानता असीम है, इसे अज्ञानता की बुद्धी कहा जाता है, अगर आप हमेशा ये जानते हैं, कि आप नहीं जानते, तो आपकी बुद्धी हमेशा बिलकुल सतर्क रहेगी, चाहे आपका शरीर जाग रहा हो या सो रहा हो, वो बिलकुल सतर्क रहेगी, एक डॉक्टर को यही करना चाहिए, क्योंकि ऐसी बाते कहने का मुझे खेद है, शायद आपको दवाएं पता हों, शायद आपने दुनिया की सारी किताबे पढ़ी हों, शायद आप ऐसा होते वे देखेंगे, हाँ या ना, आपके और मेरे परे भी एक बुद्धी है, एक ऐसी बुद्धी जो हमारे निर्मान करती है, एक ऐसी बुद्धी जो एक आम को इनसान बना सकती है, अगर आप उसे अपने भीतर काम करने की अनुमती नहीं देते, अगर आपको को लगता है कि आपके दिमाग में सब कुछ है तो आप एक मूर्ख डॉक्टर बन जाएंगे आपको अपने भीतर की गहरी बुद्धी को काम करने की अनुमति देनी चाहिए